हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके ही अपने यूट्यूब चैनल पे। तो कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे, जहाँ भी होंगे ठीक होंगे। तो देखिए, आज के वीडियो पे हम बात करने वाले हैं चार तारीख के लिए rajdhani night के लिए गेम के बारे में बात करेंगे और गेम देखेंगे, जो कि यहाँ पर देखिए तारीख रहेगा चार दस चौबीस के लिए। तो देखिए चार तारीख के लिए भी गेम बहुत ही अच्छा होने वाला है, तो इसीलिए आप लोग वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से लेकर लास्ट तक आप लोग वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, वीडियो को आप लोग स्किप मत कीजिएगा। लेकिन देखिए चार तारीख के लिए गेम के बारे में बात करने से पहले, गेम देखने से पहले, सबसे पहले मैं आप सभी को दिल से बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस बोलना चाहूँगा, बहुत बहुत बधाई देना चाहूँगा, क्योंकि देखिए जो कि मैंने आप लोगों को तीन तारीख के लिए rajdhani night के लिए ओटीसी दिया था। देखिए मैंने आप लोगों को तीन तारीख के लिए rajdhani night के लिए नॉर्मल ओटीसी में यहाँ पर देखिए ज़ीरो और फाइव दिया था, और देखिए तीन तारीख के गेम में जोड़ी गेम में यहाँ पर देखिए ज़ीरो एट का जोड़ी गेम बना था। तो देखिए नॉर्मल ओटीसी से यहाँ पर देखिए ज़ीरो ओपन गेम में गेम पास देखने को मिला है। नॉर्मल ओटीसी से यहाँ पर देखिए ज़ीरो ओपन गेम में गेम सक्सेस हो गया है। तो इसी बात पे आप सभी को दिल से बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस, बहुत बहुत बधाई, ठीक है। और अभी आज के वीडियो पे हम चार तारीख के लिए rajdhani night के लिए गेम के बारे में बात करेंगे और गेम देखेंगे। तो चार तारीख के लिए भी गेम बहुत ही अच्छा होने वाला है, तो इसीलिए आप लोग वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो अभी देखिए सबसे पहले यहाँ पर देखिए इन सबको यहाँ पर कट कर देते हैं और क्लियर कर लेते हैं, और डेट को भी यहाँ पर चेंज कर लेते हैं, जो कि आज हम चार तारीख के लिए गेम के बारे में बात करेंगे और गेम देखेंगे। तो अभी यहाँ पर देखिए अभी मैं आप लोगों को यहाँ पर सीधा सीधा यहाँ पर ओटीसी दिखा दूंगा, जो कि होगा स्ट्रॉन्ग ओटीसी और नॉर्मल ओटीसी, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर देखिए स्ट्रॉन्ग ओटीसी, स्ट्रॉन्ग ओटीसी में यहाँ पर देखिए फोर और नाइन का अंक जाएगा, और नॉर्मल ओटीसी में यहाँ पर देखिए ज़ीरो और फाइव का अंक जाएगा, ठीक है। तो देख लीजिए आप लोग ओटीसी में क्या देखने को मिला। देखिए स्ट्रॉन्ग ओटीसी गेम में यहाँ पर देखिए फोर और नाइन का अंक देखने को मिला है, और नॉर्मल ओटीसी गेम में यहाँ पर देखिए ज़ीरो और फाइव का अंक देखने को मिला है, ठीक है। तो देखिए गेम देखने को मिल गया, जो कि यहाँ पर चार तारीख के लिए rajdhani night के लिए गेम के बारे में है। तो I hope कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा है, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आज का ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा है। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।